नमस्कार दोस्तों राम राम सा आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल राजस्तान क्लासेज में तो दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं प्रस्नोत्री जो कि अपने राजस्तान इतियास की आप माने तो ये लास्ट प्रस्नोत्री है दोस्तों ठीक है तो आ आपके लिए बहुत important होने वाली है जिसके अंदर दोस्तों आपको बता दू यहाँ पर आज अपने है जो कौन-कौन से जिल्ले पढ़ने वाले इसके अंदर अलवर का इतियास भी है इसमे जैसल मेर का इतियास भी है दोस्तों इसमें भरतपूर का इतियास भी है किसका भरतपूर का तो दोस्तों और और एजो करोली का इतियास भी है और एजो कौन सा और आपको बता दूँ धौलपूर का इतियास भी है ठीक है तो दोस्तों ये सभी का इतियास अपन आज जो most important पांच-पांस question आज अपन सभी से लेकर पढ़ने वाले हैं दोस्तों आज जो है ये पचासवा राज़तान जीके का जो टेस्ट पेपर आपको बता दूँ पचासवा टेस्ट पेपर है इससे पहले अपनी कलासंस करती के भुगोल के और जो इतियास के कोले जो 49 जो मॉडल पेपर अपलोड हो चुके है और ये जो पचासवा है ठीक ह दोस्तों आपको हर रोज इसी परकार वीडियो चाहिए या क्लासेज चाहिए और निशूल का नोट्स चाहिए तो राज़तान क्लासेज के चैनल को सब्सक्राइब है जरूर कर दीजिए और बेल प्रेस दबाते हुए आगे बढ़ते हैं अपना आज की क्लास को स्टार्ड करते हैं most important जो की question है दोस्तों आज आपके लिए बहुत important question होने वाले है और डेली सुबह 9 बजे साम 9 बजे दोनों टाइम दोस्तों live session में जरूर भाग लीजिएगा चलिए तो दोस्तों पहला प्रस्णे आपकी स्क्रेन पर सभी जवाब देंगे बहुत ही आसान प्रस्ण के आया है उनके लिए तो बहुत आसान है और जो नहीं पढ़ गया है उनका तवाब है जो क्या कहींगे ठीक है तो पहला प्रस्णे दोस्तों सभी जवाब देंगे जाटों का अफला तू उन्हें जो किस जाट सासक को कहा गया है जिया दोस्तों बहुत important प्रस्णे राजा बदन सिंग को या राजा सूरज मल को या राजा जवार सिंग को या राजा रंजीश सिंग को तो दोस्तों यह जो सभी है भरतपूर के जाट राजा है ठीक है सभी भरतपूर के जाट राजा है तो दोस्तों यहापर आपका right answer B option हो जाएगा कौन सा B option बिलकुल दोस्तों आराम से सही होगा जिन्होंने भी आप्जिन चुनाए राइट आंसर होगा दोस्तों ठीक है और सूरज मल को दोस्तों प्लूटो भी कहा गया है क्या प्लेटो भी कहा गया है ठीक है यह चीज भी जरूद यहां रखेंगे और दोस्तों सूरज मल ने डीग के महलों का निर्मा प्लाटून क्यों का जाता है क्योंकि इन्होंने सूरज मलने 12 जून 1761 को दोस्तों ये चीज जरूर साथ में आपको सुनना भी है दोस्तों ठीक है तो दोस्तों आगे भरते हैं अगले प्रस्नी की और आपकी स्क्रेइन पर अगला प्रस्ने सबी जवाब देंगे जिया दोस्तों दो नमबर qwestन है आज की क्विज का सवाई जै सिंग ने किस जार साथ को बरज राज की उपादी दी ती जियां दोस्तों आज के नोट्स जो आपको दो बजे तीन बजे के सम्टिंग आपको जो नोट्स मिलेते उसी नोट्स से जो है आज आज आपके लिए ये क्वेसन लेकर आया हूँ और जो लाइव टेस्ट है ये पूरा कंप्लेट देखने के बाद आप जरूर बताएंगे दोस्तों कि आपके पचीस मैसे कितने प्रस्टन सही होते हैं दोस्तों जरूर बताएं यदि आप पढ़के आए हैं तो ठीक है दोस्तों दूसरे नमबर क्वेसन का राइट आंसर ए आपसन होगा या बी आपसन या सी या डी सभी बताएंगे जी आँ तो दोस्तों राइट आंसर है जो आपका हो जाएगा बदन सिंग बिल्कुल दोस्तों ए आपसन या पर जो भी राइट कर रहा है बिल्कुल राइट आंसरों का राजा बदन सिंग को जो है सवाई जै सिंग ने तो भी ब्रजराज की उपादी दीती और यदि पूचा जाए मोमद सा ने क्या उपादी दीती किसने मोमद सा ने ठीक है तो दोस्तों मोमद सा ने इन्हें जो क्या उपादी दीती राजा की उपादी दीती दोस्तों ठीक है यह जो कब दी थी जब जो बदन सिंग ने इनका साथ दिया था सवाई जे सिंग का जब जाटो का विद्रो हुआ था उस समय बदन सिंग ने सवाई जे सिंग का साथ दिया था इसी कारण है जो इन्हें जो यह उपादिया दी गई थी दोस्तों ठीक है चलिए तो दोस्तों आ जार साथकने दिल्ली को हराकर अश्ट धातू के दरवाजे लाकर लोहागड में लगाए थे दोस्तों ध्यानपूरुक पढ़ना प्रस्ण को किस जार साथकने यहां पर प्रस्ण आपका बन गया बस दिल्ली को हराकर अश्ट धातू के दरवाजे लाकर लोहागड में लगव वे दोस्तों सभी जवाब दे वे यदि कोई important है तो मैं जरूर आपके प्रस्टों का जरूर आपकी queries का answer दे रहा हूं यहाँ पर बीच में ठीक है तो दोस्तों बिल्कुल आपका right answer हो जाएगा जवार सिंग हो जाएगा ठीक है कौन सा जवार सिंग जो कि दोस्तों ये जो अ दातु के दरवाजे लाए और भरत पुदुर्ग में लगवाए और दोस्तों आपको ये चीज भी ध्यान रखनी है कि दिली विजए जब इन्होंने की ती दिली विजए कि उसके बाद इनके दौर क्या बनवाया गया था जोहार बूर्ज बनवाया गया था दोस्तों ठीक दोस्तों नमबर चार क्वेशन दोस्तों अपने एडवांस पढ़े इसलिए थोड़ी सी है जो थोड़ा सा टाइम लगेगा ज्यादा नहीं अपने जो पचीस बीस चे पचीस मिनिट में क्विज जरूर खतम कर लेंगे ठीक है एडवांस वही जरूर पढ़ेंगे एडवा बिल्कूल राइट आंशर हो जाएगा भरतपूर का हो जाएगा ठीक है दोस्तों तो देखिए यहाँ पर अगर पूचा जाए आपको तो दोस्तों भरतपूर ने कब की थी तो दोस्तों गुंती सितमबर को की थी ठीक है कब 29 सितमबर कब 29 सितमबर 803 में की थी दोस्तों ठ अगर दोस्तों आपको पूचा जाए कि अंग्रे जो की दूसरी मैत्री संदी जो थी वो कौन सी थी आवे शाब जी बिलकुल है जो ऐसा प्रस्न भी कर लिया जाए आपसे ठीक है तो आप क्या जवाब देंगे बिलकुल अलवर देंगे वापे यहां पर है जो राइट आंच यह चीज आप ध्यान रखेंगे बाकिया जो यह क्वेशन अपने तो इस तर से थोड़ा सच बाहर जा रहा है चली दोस्तों अगले प्रस्ण के और बढ़ते हैं अगला जो प्रस्णा आता है आपकी स्क्रिन पर स्वतंतर्दा के बाद भरतपुर को कौन से संग में विले क किया गया जहां दोस्तों राइट आंसर मत्चे संग होगा रागस राजस्तान संग होगा या पिर वरत राजस्तान संग होगा या इनमें से कोई नहीं होगा तो देखिए दोस्तों यहां पर आपका राइट आंसर हो जाएगा सभी का जिन्होंने भी ए आप्चिन चुनाए मत्य संग ठीक है कौन सा मत्य संग हो जाएगा आराम से बिलकुल और इनको जो राजस्तान में 1950 को मिला लिया गए था ठीक है और दोस्तों उसके बाद है जो इन्होंने पुना संदी पर अस्ताक्सर किये थे उस संदी को इन्होंने रंजी सिंग ने बिलकुल खारी समझा था उसके बाद अंग्रेजों ने आप पर आकरमन भी किया था लोगाट दुर्ग पर अठार सो दोस्तों आदस जारी सेना के द्वारा अठार सो पांच में ठीक है तो यह चीज भी जरूर ध्यान रेकिंग दोस्तों और अठार सो पांच में जो इन्होंने फिर से संदी की सभी जो भी जो भी जोड़े हुएं ठीक है देखें दोस्तों आप मैसे जो भी जोड़े हुएं जैसे की, 50, 60, 70, 80 जितने भी जोड़े हुए तो और आपको समझ में नहीं आ रहे हैं नेक तो आपको अवेसी आसा करता हूँ आपसे गारंटी लेता हूँ एक नेक आपको जरूर समझ में आएगा दोस्तों तो आप जरूर है जो उसे पढ़िए उसके बाद आपका टेस्ट दीजिए ताकि आपका किलियर एक ही दिन में जो भी आप टॉपिक पढ़े वो टॉप आपसे ने सोहान वन सासकों का सी आपसे यदू वन सी सासकों का और डी आपसे ने इन में से कोई नहीं तो दोस्तों यहापर यदू वन सी का हो या यादव वन सी का हो तो दोस्तों आपका राइट आंसर जो है यह सी आपसे बिल्कुल असान सा हो जाएगा सी आपसे मतलब क करोली के यादों का यहां पर सासन हो गया ता कब 11 सदी के बाद में दोस्तों ठीक है 11 सदी के बाद की बात करें यदि इससे पहले की बात करें दोस्तों ठीक है पहले की बात करों में याप पर जरूर ध्यान रखेंगे साथई सदी की बात करें तो दोस्तों डोलन देव नाम जो तॉमर डोलन देव तॉमर का यहाँ पर सासन हुआ था ठीक है इनों ने सासन किया आठी सदी की बात करें तो दोस्तों आठी सदी में चोहानों ने यहाँ पर राजिय इस्तापित किये अब यहांपर आँटी से इग्यारी तक तो इनका राता चोहानों का अब इग्यारी स्वधी में जो किसका तोमर वंची धवल देव ने बीलपूर के पास है जो धवलपूर नगर बसा है ता दोस्तों ठीक है बिलकुल दोस्तों उमिद करता हूँ एक एक बार ही बता रहूँ और एक एक बार क्यों बता रहूँ रिपेट क्यों नहीं कर रहूँ क्योंकि अपंत्व धूरी के माद्यम से हैं एक बार पढ़ चुक है सुबह की गलास में ठीक है इसलिए तो यहाप पर आपके लिए एक एक बार बता रहूं हो सकता है आपको यह जो बिलकुल ध्यान में रहे आपके लिए याद रहे अच्छा दोस्तों आगला प्रस्ट ने सात्वा और दुर्ग का जो धौलपुर दुर्ग का निर्वान किसके द्वारा करवाए गया यह बताना है बहुत आसान सा प्रस्ट ने तो मरे राजा धवल देव ने यादव राजा धरमपाल ने बादसा अकबर ने या यादव राजा विनायक देव ने तो राइट आंसर दोस्तों इन में से आप में से जो भी आप्चिन चुन रहे बिलकु ध्यान में रखनी है ठीक है और दोस्तों इनके बाद जो हुए थे विनायक देव की अगर हम बात करें यह विनायक देव इन्होंने दोस्तों सुल्तान सिकंदर लोधी से युद लडाता ठीक है इन दोनों के मद्धि युद हुआ था ये युद कब हुआ था पन्रह सो दो में ये जो देखे जो धरमपाल है इनी के वंसस के जो राजा हुए थे विनाएक देव ठीक है और इन दोनों के बीच में बड़ी कठी नहीं से लोधी की विज़े हुई थी और दौलपूर पर उनने उसने जो अधिकार कर लिया था और उसके बाद जो लोधी का अधिकार हु मिल जाए दोस्तों आठवा क्वेसन धौलपूर के पहले राना सासक कौन थे देखे दोस्तों राना सासक ठीक है यहाँ पर यह साका के रूप में आप लेंगे से राना सासक जो थे वो कौन थे धरमपाल थे या कल्यान सिंग थे या कीरती सिंग थे या उदेबान सिंग थे और दोस्तों ब्रिटी सासन के दोरान 886 की क्रांती में जो दोस्तों क्रांती कारी सेनिकों ने धौलपूर पर अधिकार किया था दोस्तों अगला प्रसने नव नंबर पे और राइट आंसर है जो सबसे पहले देखते हैं कौन देते हैं बहुत ही आसान प्रसने ये भी दोस्तों मैं आपको पहले से ही बता दिया हर एक राजिय से मतलब कि उसमें जो राजिय कहलाई जाते थे जैसे कि दौलबूर राजिय भरतपूर राजिय उसमें राजिय कहलाई जाते थे ठीक है तो इनमें से अपन पांच माच क्वेशन सबी जिल्लों से लिए ये ठीक है लास्ट बाट है दोस्तों ध्यान से पढ़ेंगे ध्यान पूरुक पढ़ने के बाद है जो आपको ये मिल जाएगी क्वेश भी मिल जाएगी पीडियाप के रूप में चलिए तो दोस्तों राइट आंसर इस प्रसन का दौलबूर सासक को मत्य संग के किस पद पर नियुक्त किये थे ठीक है दौलबूर के सासक कौन दोस्तों यहाप पर सासक का नाम नहीं लिख पाया तो दोस्तों सासक आपको ध्यान रखना है उदे भान सिंग ठीक है तो दोस्तों यहाप पर ध्यान रखिए उदे भान सिंग ठीक है अब बता दीजिए सभी बताएंगे वई देखे उदे भान सिंग जो की दौलबूर के सासक थे मत्य संग के किस पद पर मत्य संग बनाय गया उसमें किस पड़ पर वे जो इनको नियुक्त किया था दोस्तों ये बताना है परदान मंतरी नहीं होगा सदे सियन नहीं तो राज परमुक जी हाँ बिलकुल दोस्तों सी आफसन आपका राइट आंसर हो जाएगा इन्य जो राज परमुक बनाया गया उद्जय भान सिंग को बिलकुल दोस्तों अब देखें दोस्तों इनके बारे में अपन विस्तार से पढ़े तो एक ही करण में ही पता कर पाएंगे अच्छे से ठीक है तो एक ही करने बिल्कुल अपन विस्तार से भी पढ़ेंगे नोट्स के माधियम से पढ़ेंगे और उसके बाद अपन प्रस्नोतरी भी पढ़ेंगे दोस्तों अच्छे से इसी प्रकार पढ़ेंगे ठीक है तो दोस्तों आप मैंसे कोई भी जो भी नए जुड़ें आप सभी से मेरी रिक्वेस्ट है लास्ट जो अप्लोडेड है सारी जो भी अपनी क्लासेज अप्लोडेड है दोस्तों सभी की प्लेलिस्ट बंड किया अलग अलग यह आज की जो टेस्ट की जो है सीरीज यह क्या 50 है दोस्तों 65 जो है थियोरी की क्लास बंड की और 50 जो क्वीज यह टेस्ट किया ठीक है तो आप सभी से रिक्वेस्ट है रीजनिंग की भी आप देख सकते वीडियो और इंगलिस की भी देख सकते सभी की एक एक अलग-अलग प्लेलिस्ट बना रखिए तो आप जरूर उस पर विजिट करके देखिएगाöll दोस्तों इ descrição क्वी जवाब देंगे अलवर राजी की स्तापना किस के द्वारा की गई जाती है त्हासान प्रस्ड़े अलवर राजी की इस्तापना किसके दवार की गईताफ सिंग नरुका या कलियान सिंग नरुका या बक्तावर सिंग या पुरुक्तस सभी तो दोस्तों रायट आंसर आ यहां पर जो जो भी चुन रहे है ए ऑफ़जन बिलकुल रायट आंसर है अगला प्रस्थड़ बहुत इंपोटेंट प्रस्थव हाँ ऑगला जो प्रस्थण ग्यार्वे नम्बर पर प्रस्थण भी जवाब देंगे अपने 25 इंपोटेंट क्या सने ऒर्णभर कहं कि परकश नोंबर के इनमें ये चीज भी ध्यान रखेंगे को है जो संदी की थी तो दोस्तों अभी तो अपने ये जो चीज के लियर की है और सभी बताएंगे याँ पर बेलकुल दोस्तों यहाँ पर ए आफसें जो भी चुन रहे ना भीया बेलकुल राइट आंशर हो जाएगा बक्तावर सिंग ठीक है बक्तावर सिंग आपका सयुत्तर हो जाएगा दोस्तों ठीक है तो दोस्तों देखे आपको ध्यान में रखना है कि बक्तावर सिंग ने दो कविताएं भी लिखी थी जो की जिसका नाम था बक्तेस क्या-क्या बक्तेस और और जो एक नाम था चंद्रमुकी दोस्तों important person ये question आपको ख़ई बार exam से में भी देखने को मिला हुगा है ठीक है competitive exam में तो दोस्तों देखिए अलवर में 28 असी खंबों की मुची मारानी की सत्री किस सासक ने बनाई थी देखिए दोस्तों अलवर में अब देखिए आपको पूचा जाए कि असी खंबों की मुची मारानी की सत्री है जो किस जिल्ले में तो दोस्तों अलवर में और अब पूचा गया कि कौन से सासक द्वारा बनाई गी है ये बताना है आपको ठीक है तो राइट आंसर दोस्तों कौन से हो जाएगा या आप पर सभी बताएंगे विने सिंग बलोण सिंग जैंग या अपरोग तो सभी होगा तो दोस्तों बेलकुल है जो आपका विने सिंग हो जाएगा राइट आंसर ए ऑपशन जिन्हों ने भी चुनाए ये ऑपशन वेरी गुड बेलकुल ए ऑपशन छुनेवालों को बहुत बहुत आबार बेलकुल दोस्तों A option right answer हो जाएगा अगला जो प्रस्टने तेरवा नंबर है तेरा नंबर question ये है अलवर के किस सासक ने गोल मेज सम्मेलन में भाग लिया था जिया दोस्तों बहुत important प्रस्टने अलवर के किस सासक ने गोल मेज सम्मेलन में भाग लिया था ठीक है तो दोस्तों बीकानेर से गोल में सम्मेलन जोकी लिया ता आपको पता हो तो गंगा सिंग ने तो उसी प्रकार अलवर के किस आ सकने है जो गोल में सम्मेलन ने भाग लिया तो दोस्तों देखके बलवन सिंग ने या महाराजा जै सिंग ने या और बदोन होगा या इन नोने गोल में समय लेने में भाग लिया था और दोस्तों इनको जो नरेंदर मंडल के रूप में सदेशिक रूप में ने सामिल किया था और उसके बाद इनको जो 1933 में अंग्रेजी सरकार द्वारा इन्हें जो पद से निसकासित भी किया गया था किस पद से नरेंदर मंडल प जाता है और दोस्तों आपको ये चीज भी ध्यान रखनी है कि जैसिंग ने विजए मंदीर महल का निर्मान करवायता कब करवायता देखे दोस्तों 1918 में विजए मंदीर ठीक है विजे मंदीर महल का निर्मान किस ने करवायता जै सिंग ने करवायता ठीक है दोस्तों ये चीज भी जरूर आपको ध्यान में रखनी है अगला प्रस्टने दोस्तों करोली में यादर वंज की स्थाफना किस ने की थी जियां दोस्तों विजे पाल ने तमन पाल या फिर तिमन पाल हो जाएगा बले कोई भी पड़ी आप या अरजुन पाल या फिर कोपाल पाल तो दोस्तों ए आफसन आपका राइट आंसर हो जाएगा विजे पाल ठीक है विजे पाल ही होगा जिन्होंने भी विजे पाल चुन पंदरवा question है, right answer इसका कौन चाहोगा, करोली का प्राचीन नाम जो था वो कौन चाहता, वही कितना आसान प्रस्टन है, बहुत ही आसान प्रस्टन है, ये तो है जो अपने GK का basic है, ठीक है, तो दोस्तों basic का question आपके लिए लेकर आया हूँ, तो दोस्तों बहुत ही आसान है और सभी का right answer हो जाएगा, यहाँ पर C option, जिन्होंने भी C option चुना है, कल्यानपूर नाम था, इसका प्राचीन नाम क्या था दोस्तों, कल्यानपूर था, ठीक है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है दोस्तों, और कल्यानपूर, देखे दोस्तों कल्यानपूर की अग वेते सासक, अरजुन पाल, ठीक है, इन्होंने 1348 में क्या बचाया, कल्यानपूर बचाया, इसी का नाम है जो करोली रखा गया बाद में, ठीक है दोस्तों, तो ये चीज़ है जो ऐसे इस परकार आपको ध्यान में रखनी है, और करोली को दोस्तों, राजदानी जो बनाया किस सासक के द्वारा करोया गया, करोली में मदन मोहन मंदीर है दोस्तों, इसका निर्मान है जो किस सासक द्वारा करोया गया, जैसा कि यहां पर आफसेन है, जो पाल, अरजुन पाल, हरबक्स पाल, या मदन पाल, तो दोस्तों, आपका राइट आंसर यहां पर हो जाएगा गोपाल पाल बिल्कुल दोस्तों गोपाल पाल हो जाएगा A option बिल्कुल correct answer हो जाएगा गोपाल पाल ठीक है चलिए तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं अगला प्रस्ण है सत्रवा प्रस्ण है और सत्रवा प्रस्ण क्या आए दोस्तों अठार सु चताओं के विद्रों के समय करो ली के कौन से सासक ने कोटा महरा और राम सिंग की सायत है तू सेना भेजी थी और दोस्तों इस क्वेसन के बारे मैंने आपको थियोरी क्लास में भी बतायता थियोरी लाइव सेशन में भी आपको बतायता कि ये क्वेसन जरूर एड करूंगा आपकी प्रस्टों उत्री में तो दोस्तों जो भी पढ़कर आए है इस प्रस्टों को ध्यान में रखकर आए है तो सभी बताएंगे याप पर राइट आंशर चुनेंगे बिलकुल जियां दोस्तों देखते हैं कौन कोन है जो याप पर राइट आंशर चुन ले था उस समय किसने मदन पाल ने इन के लिए साहिता के लिए जो करोली से सेना बेजी थी दोस्तों ठीक है अगर दोस्तों अपन हर बक्स पाल के बारे में बात करें ठीक है थोड़ी सी बात करेंगे दोस्तों आपके काम की चीज़े हर बक्स पाल ने दोस्तों 9 नौंबर 817 को कर ली और राजस्तान की पहली ऐसी रियासत जिन्हों ने अंग्रेज़ों से अधिनस्तस संदी की दोस्तों ठीक है किसी अधिनस्तस संदी ठीक है दोस्तों याद रखेंगे ध्यान रखेंगे आगे बढ़ते हैं अगला प्रस्टन है बहुती आसान प्रस्टन है भई बूंदी में चोहान वंस के संस्तापक कौन थे ये बताना है आपको बूंदी में चोहान वंस के संस्तापक जो होगे थे वो कौन होगे थे दोस्त इनके बारे हम सभी के बारें बताएंगे कि यह जो कौन कौन थे ठीक है तो देखे दोस्तों जैतर सिंग नहीं होगा मादो सिंग भी नहीं होगा तो दोस्तों आपका सी आफसन बिलकुर हो जाएगा देवा हो जाएगा दोस्तों ठीक है अब देखे दोस्तों अगर बात करें देवा जो थे ये कौन थे बूंदी के 44 नोंज के संस्तापक थे देवा ठीक है? और इनके जो पोत्र हुए थे ये कौन हुए थे जैतर सिंग और जैतर सिंग ने क्या किया था दोस्तों? एक कोट या नामक कोट या नामक जो भील था ये था पहले कोटा पर इसका सासन था ठीक है दोस्तों कोट या नामक भील का इसको है जो इसकी हत्या की गई उसके बाद है जो जैतर सिंग ने कोटा पर अधिकार किया दोस्तों ठीक है ये चीज भी आपको ध्यान में रखनी है और दोस्तों मादो सिंग का पुत्र जो था मादो सिंग का पुत्र जो था वो दोस्तों औरंग जेब के विरुद धर्मत के योद में मारा गये था और धर्मत का योद आपको पता हो तो दोस्तों उत्रादीकार योद उगा था औरंग जेब और दारा सिको के मद्य ठीक है ठी से सभी से रिक्वेस्ट है ठीक है दोस्तों आगला प्रस्ण है कोटा से अलग होकर जालावाड कब स्वतंत्र राज्य बना भी जी बेलकुल राइट आंसर है जो सभी भाई भाई भाईनों से रिक्वेस्ट है जवाब देंगे और राइट आंसर इसका हो जाएगा क्या 830 या आपको जरूर दोस्तों ध्यान में रखनी है और देखे ये जो अलग बना उस समयज की राजदानी कौन सी बनी थी जाला पाटन बनी थी दोस्तों ठीक है और ये दोस्तों किसको दी थी मदन सींग को ये दोस्तों जागीर अलग से दी गई थी किसके समय में राम सींग के सम प्रशन के और बढ़ते हैं दोस्तों अगला प्रशना आ जाता है जैसल मेर की और जैसल मेर मेर में भाटी वंस की स्थापना किसके द्वारा जैसल भाटी ने या भटी ने या फिर ढूंडी ने या पिर देवराज भाटी ने जिया दोस्तों इसका राइट आंसर आपका हो ज या नहीं बर दोस्तों ध्यान रखेंगे आपकी जैसलमेर के भाटी स्वहम को क्या मानते हैं चंद्रवंशी मानते हैं ठीक है संद्रवंशी मानते हैं स्वहम को और स्रीक्रश्न के वंशज मानते हैं और अपने आपको संद्रवंशी मानते हैं और दोस्तों अगर देखा जो वैक्ति हुए थे और दोस्तों इन्होंने भटनेर का किला बना कर इसे अपनी राजदानी बनाये था ठीक है उस समय वहाँ से है जो शुरुआत हुई थी दोस्तों चलिए अगले प्रस्णी के और बढ़ते हैं दोस्तों 21 जो प्रस्ण है आपकी स्क्रीन पर और 21 प्रस्णी यह है कि जैसल मेर दुर्ग का निर्मान किस भाटी सा सक द्वारा करवाएगा तजियां दोस्तों कितना आसान प्रस्ण है अब मैं आपको यहाँ पर कलियर करवा दूँ जिसका निर्मान दोस्तों शुरुआत जो करवाई थी 12 जुलाई 12 जुलाई 1155 को है जो इसका माना जाता है कि इस दुर्ग का निर्मान करवाया गया तो दोस्तों 12 जुलाई 1155 ठीक है और इसको उस समय जैसल मेर को है जो राजदानी भी मनाया तो दोस्तों तो इसका राइट आंसर आपका सभी का हो जाएगा ए ओप्शन जिन्नोंने भी आपर ए ओप्शन चुन दोस्तों जैसल मेर मेर में कुल है जो 12 साके हुए थे पहला साका हुए था दोस्तों 11 dozens 12лед में ऩही हुए था था पहला साका थेlles साका था था थो अब यासा जाए कि किसकत के मध्निया था यस में राजपूतरी यह जिसमें राजपुत इस स्टिरियों उन्हें जोहर किया था पुर्स उन्हें के स्थिया किया था टिक है तो दोस्तों अब दूसरे साक के कि और बात करें तो दोस्तों दूसरे साकह का गया ठीक है तीसर पनरा सो पचास हुआ और illerा ली मुगा और सभी कराईट आंशर हो जानन च्यांगे यहां पर फ किस किस के मद्धी हुआ था लून करण सर के मद्धी हुआ था ठीक है लून करण और किस के मद्धी हुआ था कंदार के जो सासकते अमीर अली के मद्य हुआता दोस्तों ठीक है और इसमें जो वीरों ने तो केसरिया किया था लेकिन इस्तरियों ने याँ पर जोर नहीं किया था और दोस्तों ये जो साका हुआता ये अर्द साका हुआता ये चीज जरूर ध्यान रखेंगे दोस्तों ठीक है चलिए अगले प्रसलमेर का इत्यास पढ़ा, उस समय भी पढ़ाता इसको, और अब भी अपन पढ़ रहे हैं दोस्तों, ठीके, प्रस्थ्नोत्री में भी, तो दोस्तों, मिद करता हूँ, आपको बिलकुल यादे, आसान तरीके से यादे, तो दोस्तों, जौर सिंग होगा नहीं, अमर बिल्कुल हो जाएगा और दोस्तों मैंने कई बार आपको बता है कि इनके साथ में उदेश सिंग मोटा राजा उदेश सिंग ने भी यहां पर अदीनता स्विकार की थी जो कि मारवाड के थे ठीक है दोस्तों और कल्यान सिंग जो कि कहां के थे विकानेर के जो कल्यान सिंग इन तीनों नयापर है जो नागोर दर्बार में लेती अधीनता स्विकार कीती अक्बर की जिसमें चंदर सेहने अधीनता स्विकार नहीं कीती चलिए दोस्तों अगले प्रस्ण की और बढ़ते हैं यह आपका अगला प्रस्ण स्क्रिन पर आधूनिक जैसलमेर के निर्माता किस सासक को कहा जाता है दोस्तों राइठ अंसर सभी बताएंगे सभी को बताएं यह क्वेसन टो भई ठीक है बिल्कुल दोस्तों राइट आंसर जो है कौन सा हो जाएगा सभी बताएंगे आदूनिक जैसल मेर के निरमाता कि सासक को का जाता है जियां दोस्तों राइट आंसर आपका हो जाएगा मारावल जवार सिंग को कहा जाता है तो दोस्तों मारावल जवार सिंग जो है ये कब बनेते 27 जून को सासक बनेते 27 जून 1914 को है जो ये सासक बनेते दोस्तों ठीक है और आदुनिक जैसल मेर के निर्माता इन्हे का जाता है और दोस्तों सर विंडम लाइबरेरी का निर्मान इनके द्वारा करवाए गया किसका सर विंडम लाइबरेरी का निर्मान इनके द्वारा करवाए गया और दोस्तों कहा जाता है कि भारत का राजस्तान का ही नहीं भारत का अंतीम दुर्ग अंतीम दुर्ग है जो कौन सा है जो सासकों के काल का दोस्तों अंतीम दुर्ग माना जाता है श्री मोहनगड़ दुर्ग और मोहनगड़ दुर्ग है जो इसका निर्वान किसके काल में हुआ था ज्वार सिंग के काल में हुआ तो दोस्तों ये चीज़ है जो जरूर जरूर ध्यान रेकना है और इनी के काल में दोस्तों इनी के समय सोतंतरता जो चैना नी थे सागरमल गोपा उनको अमाने में यात नहीं दी गई थी जो की गौर्रमेंट की तरफ से चले दोस्तों अगले प्रस्ण के और बढ़ते हैं और अगला जो प्रस्ण है लाश्ट क्वेसन है और सभी को बतन है ठीक है दोस्तों तो राइट आंसर इस प्रस्ण का कौन चा हो जाएगा पचीस नमबर जैसल मेर का राजस्तान में विले के समय जैसल मेर के सासक कौन थे देखे दोस्तों जैसल मेर का राजस्तान में विले हुआ ठीक है उस समय जैसल मेर के भई सासक कौन थे ये राइट आंसर है जो भतना है आपको जैसल गिर्दर सिंग या जवार सिंग या गज़े सिंग या हनुमन सिंग तो दोस्तों उमीद करता हूँ आसा करता हूँ कि आज के क्रेशन आपको बिल्कुल अच्छे लगे होंगे आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट साबित होगे होंगे ठीके दोस्तों और इंपोर्टेंट हो या ना हो दोस्तों आपन थ्योरी और चलिए दोस्तों एक बार पह स्कुएज चुर्ब दियान रहेंगे दोस्तों कि रंजी सेंग ही मेर मेर छिल्फ कला को एंतर राश्ची ख्याती है और दोस्तों आगर ऐसा प देखए यह čीज जरूर ध्यान رहेंखेंगे आप कि अन्टीम जो सा सकते मारावल जो थे वो थे गिरदर सिंग दोस्टों ठीक है तो यह तो वही हो गए आपके 25 क्वेशन अब आपको बताने कि आपके कितने प्रस्टन सही हुए दोस्तों आपने अपने सही से बताने लग बग नहीं बताने बेलकुल correct बताने कि आपके 25 में से कितने प्रस्ण सही हुए है ठीक है तो दोस्तों आप इस quiz को share जरूर कर देना और जो भी नए जुड़े आज लाइव में आप सभी का बहुत प्रस्वागत है कि आपको बताना चूंगा हमें जो हर रोज 9 बजे और सुबह 9 बजे डेली ल ौसरी बाइयू क्लास के माडियम से जो आपन पढ़ रहते हैं जो भी दोस्तों राजस्तान क्लासेज पर एक मात्र जो है जो कि अपन सीक्वेंस वाइज और पढ़ रहे हैं खिक है करमा नुशार अपने शीलिबस को cover कर रहे हैं अब तक है अपने भूगोल पढ़ लिया है कला संस्कृति पढ़ लिया है अपने अर्थ वैस्टा के कुछ टॉपिक रह गए है अब जो है क्रांती प्रिजा मंडल और एकी करन के भी कुछ टॉपिक जो है ये बचे हुए है तो दोस्तों बने रहे हैं आपके अपने यूट्यूब चैन दोस्तों क्रांतिकारी जो हुए थे ठीक है कहां के हुए थे जैसल मेर के ही हुए थे भई और जैसल मेर के वो क्रांतिकारी कौन थे जिन्होंने जैसल मेर का गुंडा राज पत्रिकाल लेकी थी ठीक है दोस्तों ये बताना है और ये अपने अभी ही हाली में चर्चा भी की थ इसी किलास में तो तो राइट आंशर उमीद करता हूं आसा करते हूं कि आप सभी इसका राइट आंशर देंगे और यहां पर भी दे सकते हैं और ऐसाँ आप कमेंट सेक्सिन में बाहर आकर भी जरूर दीजयेगा दोस्तों ठीक है बिलकुल दोस्तों, राजस्तान जी के कोई भी हर सब्सक्राइब का तियारी करनी आपको तो प्ले लिस्ट को जरूर है, जो एक बार विजिट करिये दोस्तों, आप पर है जो अलग-अलग सब्सक्राइब के लिए कलासे अपलोड है, जरूर देड़ के दोस्तों, और बहुत धन्यवाद अभार